जै शीराम आप सभी का हरी एवरिवेर चैनल पर इस नए वीडियो के साथ मैं बहुत-बहुत सवागत करता हूँ प्रभु शीराम और रावण के युद्ध और महा भारत के युद्ध में किस युद्ध की अवधी लंबी थी आज के इस वीडियो में हम इस बात को जानेंगे तो आप लोग बने रहें मेरे साथ इस वीडियो में और हाँ यदि आप लोगों ने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब जरूर कीजिए आप सभी का सपोर्ट ही मेरा मोटिवेशन है जैसा कि आप सभी जानते हैं कि लंका में प्रभोशी राम जी और रावण के मद्य घोर युद्ध हुआ और इस युद्ध में प्रभोशी राम ने रावण कावद करके धर्म की स्थापना की और अधर्म का विनाश किया वालमिकी रामाड की अनसार लिया घोर युद्ध लगातार 84 दिन तक चला था यह युद्ध आश्विन शुक्ल पक्ष की तृतिया तिधी को प्रारंभ होकर दशहरे के दिन दश्मी को रावण के वद के साथ ही स्वाप्थ हुआ वही बात करते हैं महाभारत की युद्ध की तो महाभारत का युद्ध मार्ग सिर्ष शुक्ल 14 से प्रारंभ हुआ था जो लगातार 18 दिनों तक चला था और जैसा कि आप सभी को पता है कि इस युद्ध में पांड़ों को विजय हासिल हुई थी तो इस वीडियो के माध्धम से यह पता लगता है कि रामाण और महाभारत की युद्ध में रामाण का युद्ध ज्यादा लंबे समय तक चला यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे इसको लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजेगा जैजाए शीराम